अब आप देख रहे हैं अप्टो टैट जोन वेलकम टू माई चैलनल दोस्ते बाद फिर से हाज़र हो आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ और एक बार फिर से आज की वीडियो में होने वाले दोस्तों कुछ खास आप कि मेरे हाथ में कुछ देखने हैं दोस्तों यह क्या है जी हां दोस्तों आज की वीडियो इसी के उपर होने वाली तो चलो आपको बताई देते हैं यह है आपकी नेक्जन क्लासिक 350 के लिए हैड़ाइट ग्रिल सेट हैड़ाइट टेल लाइट पैलेट डैप और चारो इंडि जाएगा लिए तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको यही दिखाने वाले यह क्लासिक रिबॉन के लिए आपकी नेक्जन क्लासिक थ्रिप्टिक लिए हैड़ाइट ग्रिसल्प यह लिटिस्ट एससरी जो अभी मार्केट्व में आई है और शायद अभी तब को वीडियो में मिलने वाली है तो हमेशे की तरह आपको मैं यही किओंगा कि वीडियो का देखेगा वीडियो को lebih subscribe करेंगे तो आपकी जानकारी Stremm मैं आपको यह दिखा देता हूँ ग्रिल से कि यह किस तरह से इसकी लुक है और किस तरह से यह आपको मिलने वाल है तो कुछ इस तरह से आपको यह डिबबा देखने को मिलेगा और इसको पर आप यहां देख भी सकते हैं Headlight Rybon Set of 8 और कुछ इस तरह से दोस्तों यह आपको पीस मिलने वाले है यह इंडिकेटर्स के लिया है चार उपीस यह आपका पाइलिट्लिए दोस्तों और यह Headlight के लिए दोस्तों होई गया एक बार में आपको सारा ओपन भी करके दिखा देता हूँ तो यह डाइकास्ट का पीस है दोस्तों यह देखिए कुछ इस तरह से इसकी लुक आने वाली है आप देख सकते हैं एक बार इसकी फिनिशिंग चेक करिए यह हो गया है और यह है दोस्तों आपका टेल लाइट के लिए आप देख सकते हैं एक बार इसकी लुक चेक करिए फेला अलाभी मार्केट में यह ब्लैक में अविलेबल है इन फूचर डेफिनिट इसमें सिल्वर सी एन सी कट काफी नए नए वरैटी आपको देखने को मिल ज सकते म्में धर लिए यह फादे फारित हो एक बार इसके पङए पाइलेट लें इह लिए कि उसकी整क पर छूटे लगा कुछी के बएक इसके लुक कि सैशटों मिलने वाली एक अप यह देख सकते हैं थोड़ा से राप अपको बिल्गुल क्लिर नजर आ भालतल सबबर। और उसी तरह से आपको यह side में आप देख सकते हैं यह screw के लिए hole दे रखे हैं और यह आपको किस तरह से tight करना वो मैं भी आपको भी बता रहता हूँ तो डिब्बे में अंदर आपको इस तरह से allen key और यह screw मिलेंगे दोस्तों तो screw इसमें काफी ज़्यादा important है और आपको यह काफी सम्हाल के भी रखने पड़ेंगे क्योंकि आप यह देख सकते हैं दोस्तों यह tiny से screw मिलेंगे आपको और यह allen key आपको इस जिब्बे में ही मिलेगी यह और आपको यहापए कि आप एक आप फिर्षी मिलेंगे आप यहां देख सकते हैं एक प्लाइटि करना दोस्तों और m करेंगे तो सभी प्रोसस सभी के लिए यही प्रोसस है इंडिकेटर्स में आप को जो चोटे टाइनी जो इसक्रेटր हैं को नियुक्ष करने हैं अधर् u आपको फिट करने बाकी है इसके फिटिंग आपको जो आल्री आप पारेड लाइब का को ही हटा के यह लगा लेने आपको सिंपल और उसी तरह से यह जो हैड़ लाइट है दोस्तों जो ऑरिजनल आपके फिटिंग है उसको स्कुरू के वल ओपन करने और वही जो स्कुरू है यहापे टाइट हो जाएंगे आपके दोनों से देख सकते हैं आपको यह कटिंग है दोस्तों कि आपका टेल लाइट को हो गया है यह आपके चारों इंडिकेटर्स के लिए हो गए और प्लस ही आपके जो है पाइलेट लैम के लिए और कुछ इस तरह से आपको यह बारे स्कुरू मिलते और साथ ही आपको यह एलन की भी इसी बॉक्स के अंदर मिलने वाले प्राइजिंग क्या है वो आपको दिस्रिफ्षिन में पता लंग जाएगा कंटेक नमबर एडर्स में आपको सब कुछ दिस्रिफ्षिन में दे दूंगा कि मैंने यह जो गेल से और किस परखेरा दूस्त तो वीडियो को वीडियो के साथ बने रहेगा और वीडियो को दो पूरा देखेगे चुले अब इस्टार्ट करते हैं इसके इस्टारेशन प्रोसेस करते हैं तो इसकी और ज़ेल पेश पर हम इसको इफ़ें कर लेंगे और इसको हटाके हम सिर्फ यह इसकी ग्रिल्ले यह लगा देंगे तो सबसे पहले हम यह पायरेट रियम्स की ग्रिली दोस्तों इसको अलПрिकिया निकाल रखी है इस बार जो इस में जालतार बोल जो है आप तो दोस्तों कुछ इस तरह से और ने crash air यम्न की की थे फिर्य बॉट ओपन कर लिकिन कर यह प्न करने दिये और जीटेनल ओर दोस्तों इस को बाहर कि निकाल लेंगे एध्य करेंगे और इसके जगह पे जो है जो grill है दोस्तों वो लग जाएगे हमें सिर्फ यह हटाने और इस तरह से जो यह grill है दोस्तों यहाँ पर यह grill इसकी जगा पर लग जाएगे तो चले अब आपको grill set करके दिखाते हैं अब आप देख सकते हैं दोस्तों जो यह प्लीट टैम्पें इंश्टॉल हो चुके हैं कुछ इस तरह से इसकी लुप आ रही है मैंने अपर ओन कर देओं कि देखिए कुछ इस तरह से दोस्तों इसकी लुप निकल कर आ रही है जाए लिए अब इंस्टॉल हो गई है अब इंस्टॉल करते हैं दोस्तों इंडिकेटर की ग्रेस्ट तो तो दोस्तों यह हैं इंडिकेटर की जाली जो मैं आपको देखा चुक्त और अब इसको इंस्टॉल करेंगे इंडिकेटर के उपर तो कुछ इस तरह से इसके लूप दोस्तो आने वाली आप यह देख सकते हैं और मैं आपको दूसरे भी एक बार लगा के दिखा देता हूं तो कुछ इस तरह की लूब इंडीकेटर की आने वाली जाली की लगने के बाद आप यह देखिए और मैं इस बारा आपको इंडीकेटर दो तो प्लोज अप से दिखाना जाँगों यह देखिए यह आप यहां पर बोल्ड देख रहोंगे इसको अंदर मैं स्कुरू अल्ड़ इसी प्लास्टिक बॉड़े के उपर यह जो जालिये दोस्तों कसी जाएगी मैं इसको कल कसके देख रहा था और मॉर्निंग में भी मैंने एक बार ट्राई कर रहा था लेकिन कसने के बाद आप यहां पर जो है थोड़ा साथ निशान बन गया है जो प्लास्टिक बॉड़े इ कैसे रुपएगा क्योंकि मैनुफेक्चर ने तो यहां पर दो बोल्ट दे दी है कि बस आप इसको टाइट करिए और यह इंडिकेटर जो है आप अपर बाइक के उपर लगा सकते हैं बट मैंने जो एक बार ट्राई किया दोस्तों तो ट्राई करने के बाद इंडिकेटर की इसके उपर निशान आगिया है और नीचे और लड़ी एक छोटा सो हॉल है अगर मैं एलन की के तो यह पेश कस था भी हूं दोस्तों तो वह हॉल के आप जो नीचे जो छेदे उसके आरपार हो जाएगा तो रुकेगा कैसे मुझे खुड़ सा यह डॉट है इस पर इसी लि प्लास्टिक बोड़ है दोस्तों यह खराब होने का डर है यहां पे छेट भी होने का डर है इससे अच्छा है कि आप यह डबल टेप लीजिए और इसको यहां पे डबल टेप से चिपका देजिए मेरे लिए हिसाब से यह बेस्ट ऑप्शन रहेगा फिर भी मैं आप लोग प्लास्टिक के ऊपर यह स्कुरू हो रहे हैं अगर मैं इसको ज्यादा सभी ज्यादा कर देता हूं तो जो रेट प्लास्टिक है टेल लेट को चटकने का ड़ा रहे दोस्तों तो मैं अपनी वाइक को हार नहीं पहुचाना चाहता हूं इस ग्रिल के चक्कर में अपना कोई इंडिकेटर यह टेल लाइट को मैं तोड़ दो नहीं चाहता हूं तो तो दो नहीं चाहता हूं पर एक छोटा से डैंक ऑल्री हो चुका है अगर मैं जादा उसको थोड़ी सी भी तागर मेरा तो में प्लास्टिक है तो आप आप दोस्तों निकल सेखता है तो उससे का आप देख सकते हैं यह थोड़ी सी मशक्कत करने पड़ी थोड़ा सा जोर लगाना पड़ता लेकिन यह डबल टेप से दोस्तों लग गया है आप देखिए यह प्रॉपर फिट मैंने इसको कर दिया है थोड़ी सी जान लागाने पड़ती है ताकि यह थोड़ा सा अंदर सेट हो जाए उसी तरह से मैंने यह वाले सेट भी जो अलड़ी डबल टेप से दोस्ते यहां पर लगा दिया है तो कुछ इस तरह से इसकी लुक आ रही है एक बार आप दिखा जिता हूं जलाके यह देख तो दोस्तों यह 10 लाट की ग्रिल आप यहां देख सकते हैं मैंने इसके पड़वल टेप लगा दिये तो चले अब इसको एक बार फिट करके देखते हैं कि कि इतनी इसली या किस तरह से यह फिट होके इसकी लुक आती है यह जब कट देख रहे हैं दोस्तों इसके नीचे जो वाइट राइट है जो नंबर प्रेट को पर आती है इस वज़ दोस्तों आपने देखा डबल टेप लगाने के बाद तो यह जो ग्रिल है यह फिट नहीं होपा रहे है कि है यह जो पर आपको इसको यहां से हटा देता हूँ और इसके बाद इसको इसके लोक आएगे यहां पर आप यह जो एलम की से इसके जो है नट बोल्ट वो टाइट होंगे एक बर मैं आपको टाइट करके इसके साथ लेकिन अमुमन मैं इसको यूज नहीं करना चाहता हूं पूल्ट के थरूं तो यह है इसके दोस्तों एलम की और इसके थिम्स को आप आट करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं बोल्ट के थिम्स यहां पर एक बिल्कूल रुक गयी है हिलने रही है डबल टेप से जो गैप गैपिंग जो कम होई थी लेकिन जो बोल्ट है दोस्तों यहाँ पर निशान डाल सकते हैं आपके जो लाइट को क्रैक भी करसे लिखते हैं फिलाल यह हिलने रही है और दिखने में काफे ज्यादा अच्छी लग रही है कुछ ने कुछ पर आपके टेल लाइट को सपोर्ट करेगी मैं आपको बात जयाक भी निकाल रहे हैं यह देखे कुछ इस तरछा से आपकी जो ऐइस टेल लाइट की लूग यहाँ पर दोस्तों आने वाली कि देख सकते हैं जो गुरिल है ग्रिल लगने के बाद ज़सके आपके तील लाइ ग्रिल सेट को लगा के देखते हूं दोस्तों तो आप देख सकते हैं यह है आपका इंडिकेटर की ग्रिल और यहां पर मैंने इस बार डबल टेप अभी नहीं लगाई यह आप देख सकते हैं बिना डबल टेप की ग्रिल है और इसको बिना डबल टेप के इपर फिट करने के क कोशिश करते हैं जो आप देख सकते हैं दोस्तों बिना डबल टेप के यहां की जो इंडिकेटर की जाली को मैंने फिट कर दिया है और यह हिल तो नहीं रही है दोस्तों लेकिन यह एगी यह जो आपकी प्लास्टिक बोड़ इसको डेफिनेटली खराब कर देगी इस पर आप डिकेटर के साथ थोड़ा रिसक ले सकते हैं तो आप इसको डबल टेप से भी इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन जो यह लुक्त पाएगी कर्या स्कुल के तथरू ही यहां पे लगा सकते हैं हैं आप सकते हैं इसको अशक्त्र करा है क्योंकि चैनल कर या देंस च्रूफ सकता है कि आपकी आपकी आपके आ यह लग रही है जोलुक है वो भी मुझे काफी जाधा पसंद आरे गारिज और यह लग रही है दोस्तों और एक लुख अलगी इसके साथ निकलकर आ रहे परस्नली मुझे काफी अच्छे लेगरिजिस की फिनिशिंग में ठिक ठाट दोस्तों इन फूचर आपके और यह यह जो हैड लाइट ग्रेल है दोस्तों आप यह देख रहे हैं अब यह जो मैंने अभी यहां से जो पेच खोलें उनी पेच पर यह फिट हो जाएगी कोई एक्स्ट्र अगसे इसमें पेच इस तरह से पाइलेट नेम फिट हो जाएगी तरह यह दारेक्ट फिटिंग इसके फ तो दोस्तों आप देख रहे हैं अब कम्प्लीट फिटिंग आपको सामने नजर आ रहे होगी है लेंट की ग्रेल भी लग गई है और इंडिगेटर के उपर भी ग्रेल लग गई है तो कुछ इस तरह से अब इसकी लूप निकल के आ रहे हैं दोस्तों मैं ठोड़ा साथ क्योंकि दोस्तों कुछ इस तरह से आ और पहले से ज्यादो इसकी रगेट लूप लगारी है पहले से जदा एक माचो लुप निकलकर आ रहे ही गाड़ी की तो इससे आपकी हैडलाइट तो सब्दोस्तों आप ल कर सकते हैं तो दोस्तों यह सब कुछ था आज की वीडियो में एक कम्प्लीट इंस्टॉलेशन प्रोसेस मैंने आपको दिखा दिया कि किस तरह से ग्रिल सैट मैंने आज गाड़ी में इस्टॉल कर रहा और ग्रिल सैट लगने के बाद लुक कैसे आते दोस्तों मुझे परसनली तो काफी अच्छा लग रहा लेकिन आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको अब गाड़ी की लुक दोस्तों किस तरह से आ रही है गाड़ी की लुक पहले से ज्यादा रगेट हो चुके पहले से ज्यादा माच्छो लोग मुझे लग रही है और काफी ज्यादा अच्छ च्यारी और जो गाड़ी की जो लाइट से वो भी सेफ हो गई है उसी तरह से जो इंडिकेटर से यह भी दिखने में तो दोस्तों काफी अच्छ लग रहे है लेकिन जो जिस तरह से इसका रोगने का प्रोसेसर में उससे 100% सहमत नहीं हूं इन फूच ना कुछ अलग इसका पांचर अल्टर्णेट निकालना पड़ेगा मैंने डारेट फिट भी आपको लिखाया और डबल्टेप के साथ दिखा दिया है अगे और पाइलेट लेंग के दोस्तों डारेट फिट है और टेल लाइट जो है वह आपको इस कुछ पर ही फिट करने पड़े और नहीं चाह प्लास्टिक के उपर आपको फिट करने पड़ेगे हां तो उसके थोड़ा सा डर मुझ है लेकिन हां जो फिटेंगे वो प्रॉपर है गाड़ी जो फिटेंगे वो प्रॉपर है और जो जाली वह बिल्कुल भी हिल नहीं रहे है वह एकदाम परफेक्ट फिट होई दोस्तों कए रूप भी इसकी अच्छी फिनिशिंग रहे है और अब बात कर लेंते दोस्तों मेन सबाल कि जो क्वें ना चाहते होंगे और मैंसे पूशना भी चाहते होंगे कि इसे पहले वीडियो अरे निम्टेट लेकर आएगब कितने का है वह आप गो बाता कर लिजेगा डिस्क आप दारेट गोरबाई को काल कर सकते हैं और इंडिया में घर, बैटे कहीं भी मंगा सकते हैं वो आपको डरेट कूरियर के मोड़कि मा प्राइच है entire ऊ पड़ेगा, complete installation process दोस्तों मैं आपको दिखा दिया है, आज की वीडियो आपके लिए यूस्फूल लगी हो, आपको वीडियो अच्छी लगी हो, क्योंकि जात तक मेरी knowledge है, अभी तक YouTube पर किसी ने भी grill set का installation process नहीं दिखाया है, grill set किसी ने अपनी बाइक में दोस्तों नहीं में भी ये पहली वीडियो हो सकती है, मैं इन डालने में कुछ देर कर दियो, तो पहली हो या ना, उससे मुझे कोई मतलब नहीं पढ़ता, कोई फरक नहीं पढ़ता, दोस्तों लेकिन हाँ, ये जो grill set है, दोस्तों, market के latest accessories है, next gen classic 350 के लिए, और ये अपनी गाड़े में इं इसके साथ option और मिलेगे, नहीं नहीं तरीके grill set हैंगे, लेकिन अभी जो currently market में, ये option आपके लिए available है, तो दोस्तों, ये सब कुछ तो आज की वीडियो में, grill set की installation process, वो complete मैं आपको बता दिया है, आज की वीडियो अच्छे लगी है, आपकी वीडियो आपको useful लगी है, आप लोगों दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं कहां, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, और बैल एकन भी प्रेस कर लीजेगा, ताकि आप लोगों मेरी वीडियो की notification मिलते रहे, क्योंकि इस तरह की interesting वीडियो में, अपने चैनल का regular upload कर दो दो, तो दोस्तों, ये सब कुस तो आज की वीडियो में, मिलते हैं आप लोगों से मेरी next वीडियो में, तब तक लिए टिक करें, keep a smile.